Hi guys, welcome you all once again. So आज के इस वीडियो में हम लोग Seven Segment Display को इंटरफेस करेंगे अपने Atmega8 के साथ। मैं फिलहाल यहाँ पर सिंगल Seven Segment Display को इंटरफेस कर रहा हूँ और फिर आगे आने वाली वीडियोस में फिर हम लोग मल्टीप्लेक्स्ड Seven Segment Displays को भी देखेंगे, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग यहाँ पर 12 मेगाहर्ट्ज़ का एक्सटर्नल क्रिस्टल ऑसिलेटर यूज करने वाले हैं अपने Microcontroller को रन करने के लिए। और सेकेंडली हम लोगों ने जो Seven Segment Display है इसको पोर्ट डी के साथ कनेक्ट किया हुआ है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोगों का जो ए टर्मिनल है इसको हम लोगों ने पी डी सेवन से कनेक्ट किया, बी को आपने पी डी सिक्स से किया, सी को आपने पी डी फाइव से किया, डी को आपने पी डी फोर से किया, ई को आपने पी डी थ्री से किया एंड सो ऑन। और सेकेंडली हम लोग जो यहाँ पर सेवन सेगमेंट यूज कर रहे हैं ये कॉमन कैथोड है, ठीक है, कॉमन कैथोड टाइप की ये है। तो इसमें जो कॉमन हम लोगों की टर्मिनल होती है इसको आप लोगों ने ग्राउंड करना होगा। आप चाहे तो यहाँ पर ग्राउंड कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो Microcontroller से भी यहाँ पर इसको, अ, सिग्नल देकर कंट्रोल कर सकते हैं। तो फिलहाल हम लोगों ने इसको एक्सटर्नली ग्राउंड किया हुआ है, ठीक है। तो ये हम लोगों का सर्किट डायग्राम है। इसके बाद हम लोग अपने प्रोग्रामिंग को देख लेते हैं। सो, प्रोग्रामिंग में सबसे पहले हम लोग यहाँ पर जो सीपीयू है उसकी फ्रीक्वेंसी डिफाइन करेंगे 12 मेगाहर्ट्ज। तो उसके लिए आप लोगों ने यहाँ पर hash define F underscore CPU 12 megahertz यहाँ पर लिख लिया। नेक्स्ट, इसके बाद आप लोग यहाँ पर A V R slash I O dot H नाम की हेडर फाइल को इंक्लूड करेंगे। यहाँ पर अगर आप डिले यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोगों ने util slash delay dot H नाम की हेडर फाइल को भी इंक्लूड करना पड़ेगा। और इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर मेन फंक्शन है। ना मेन फंक्शन के अंदर सबसे पहले हम लोग जो डी डी आर डी है इसको ज़ीरो एक्स एफ एफ दे रहे हैं। इसका ये मतलब है कि आपका जो पोर्ट डी है उसको आप लोगों ने आउटपुट डिफाइन कर लिया। ऐसा इसीलिए क्योंकि हम लोग यहीं पर अपने जो सेवन सेगमेंट है उसको कनेक्ट करने वाले हैं। ना इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर वाइल वन लूप है और ये बेसिकली आपका एक इनफाइनाइट लूप हो जाएगा। ना इसके बाद हम देखते हैं इस लूप के अंदर एक्चुअली होने क्या वाला है। सो वाइल लूप के अंदर सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पर port D is equal to zero X F C लिखा। अब ये जो एफ सी है हम लोगों के कॉमन कैथोड में जीरो का पैटर्न होता है। तो इनिशियली आप यहाँ पर क्या करेंगे, पोर्ट डी में जीरो भेजेंगे। तो यहाँ पर आपका जो सेवन सेगमेंट है वहां पर जीरो डिस्प्ले हो जाएगा। इसके बाद आप लोग यहाँ पर 1000 मिली सेकेंड या फिर 1 सेकेंड का डिले दे रहे हैं। और इसके बाद अगेन आपने यहाँ पर जो पोर्ट डी है उसमें ज़ीरो एक्स सिक्स ज़ीरो दिया। तो ये जो सिक्स ज़ीरो है ये बेसिकली, अ, कोड होता है हम लोगों के 1 के लिए। तो इसके बाद आप लोगों का जो सेवन सेगमेंट है उसमें 1 डिस्प्ले होगा। फिर इसके बाद आप लोग यहाँ पर 1 सेकेंड का डिले देंगे। फिर आप यहाँ पर डी ए भेज रहे हैं पोर्ट डी में, that means आप यहाँ पर, टू वहाँ पर प्रिंट करवाएंगे, फिर आप वन सेकेंड के बाद थ्री प्रिंट करवाएंगे, फिर वन सेकेंड के बाद फोर प्रिंट करवाएंगे और इसके बाद five six seven eight nine तक आप लोग यहाँ पर जाएंगे, ठीक है। और नाइन होने के बाद अगेन हम लोगों का क्या है, ये वाइल लूप एक इनफाइनाइट लूप है, तो फिर से अगेन ये ऊपर टॉप में आएगा, तो आप कह सकते हैं फिर से आपका यहाँ पर ज़ीरो डिस्प्ले होगा। तो इस टास्क में बेसिकली आप लोगों का ज़ीरो से वैल्यूज़ प्रिंट होनी स्टार्ट होंगी और नाइन तक वो जाएंगी और उसके बाद अगेन ज़ीरो हो जाएंगी, ठीक है। तो ये हम लोगों का एक बेसिक प्रोग्राम है। वैसे मैं इसका जो प्रोग्राम है पहले भी आपको करवा चुका हूँ, बट वहाँ पर कुछ अलग तरीके से हम लोगों ने किया था और यहाँ पर हम कुछ अलग तरीके से इसको करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो फिलहाल हम इसको यहाँ से बिल्ड कर लेते हैं। तो बिल्ड हो चुका है प्रोग्राम। अब इसके बाद हम लोग इसको सिमुलेट करके देख लेते हैं। तो आपको यहाँ से जो भी आपकी हेक्स फाइल जनरेट हुई होगी उसको यहाँ से सेलेक्ट करना है और इसके बाद ओके प्रेस करके आप इसको प्ले कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे ये ज़ीरो से वन टू थ्री और हर एक सेकेंड के बाद अपनी जो वैल्यूज़ है वो चेंज करता रहेगा और जब ये वैल्यू आपकी नाइन हो जाएगी तो अगेन हम लोगों का यहाँ पर नाइन से ज़ीरो वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। तो ये तो हम लोगों का एक बेसिक सा प्रोग्राम है। अब ये जो प्रोग्राम है ये हम लोगों का बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल है नहीं, ठीक है। क्यों नहीं है इसको समझते हैं। देखिए, ठीक है, यहाँ पर आपको अगर टेन बार डेटा भेजना था तो आपने दस बार यहाँ पर अपनी लाइंस को बार बार लिखना पड़ रहा है, तो कहीं ना कहीं ये हम लोगों का एक इनएफिशिएंट प्रोग्राम आप इसको बोल सकते हैं। तो इस चीज़ से बचने के लिए हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, जो ये पैटर्न्स हैं इनको एक एरे के अंदर हम लोग होल्ड करवा सकते हैं और लूपिंग के थ्रू हम लोग उसके बाद एरे के थ्रू जो डेटा है उसको एक्सेस करके अपने पोर्ट में भिजवा सकते हैं। तो वहाँ पर हम लोगों की जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो कहीं ना कहीं बढ़ जाएगी और आपका जो यहाँ पर लाइन ऑफ कोड्स हैं वो भी आपको बचते हुए नजर आएंगे, ठीक है। तो उसको हम लोग एक बार यहाँ पर करके देख लेते हैं। सो, इस चीज़ के लिए आप लोगों को यहाँ पर अपनी दो हेडर फाइल्स को तो इंक्लूड करना ही पड़ेगा और साथ ही आपको अपनी जो फ्रीक्वेंसी है वो 12 मेगाहर्ट्ज यहाँ पर डिफाइन करनी ही पड़ेगी। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों का यहाँ पर मेन फंक्शन है। Now main function के अंदर सबसे पहले हम लोग एक एरे बना रहे हैं डिजिट नाम का, ठीक है, और इसका जो टाइप है ये क्या है, अनसाइंड कैर टाइप है। और इसके अंदर हम लोग यहाँ पर अपने जो पैटर्न्स थे कॉमन कैथोड के लिए उनको सेव कर रहे हैं, ठीक है। ये हम लोगों का जो एफ सी है ये जीरो का पैटर्न है, ये वन का पैटर्न है, फिर two three four five six seven eight nine तक के जो हम लोगों के पैटर्न्स थे इनको हम लोगों ने एक एरे में स्टोर करवा लिया। और इसके बाद हम लोग यहाँ पर unsigned int i is equal to zero ले रहे हैं, इसको हम लोग बेसिकली लूपिंग में यूज करने वाले हैं। और नेक्स्ट इसके बाद आप लोगों ने यहाँ पर D D R D is equal to zero X F F लिखा, मतलब कि आपने जो अपना पोर्ट डी है उसको आउटपुट डिफाइन कर दिया, क्योंकि आप लोग यहाँ पर अपना जो सेवन सेगमेंट है उसको कनेक्ट करने वाले हैं। अब इसके बाद हम लोगों के पास वाइल वन लूप है। अब इस लूप के अंदर देखिए हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर हम एक और लूप लगाएंगे फॉर लूप, ठीक है। और इनिशियली आप लोगों ने यहाँ पर क्या किया, देखिए for i is equal to zero, जब आई की वैल्यू जीरो है उसके बाद आप फिर कंडीशन चेकिंग करेंगे कि ये जो वैल्यू है जब तक टेन से बिलो है तब तक हम क्या करेंगे, ये टास्क जो है इसको करवाएंगे। और इसके बाद आप यहाँ पर इंक्रीमेंट करवा रहे हैं आई प्लस प्लस से। तो इनिशियली जो आई की वैल्यू है वो जीरो है, ठीक है। तो ये कंडीशन हमारी सही हो रही है इसके बाद, ठीक है। जीरो जो है वो लेस देन टेन है, तो आपका क्या होगा, यहाँ पर ये प्रोग्राम चलेगा। तो इसमें आप क्या कर रहे हैं, port D is equal to digit, और इसके बाद इंडेक्स जो है वो आप यहाँ पर आई दे रहे हैं, या फिर आप कह सकते हैं इनिशियली जीरो दे रहे हैं। तो ये क्या करेगा, जो हम लोगों का डिजिट नाम का एरे है इसका जो जीरोथ एलिमेंट होगा उसको ये यहाँ पर पोर्ट डी में ट्रांसफर कर देगा, या फिर आप कह सकते हैं यहाँ पर ये जो है जीरो आपका पोर्ट डी में या फिर सेवन सेगमेंट में चला जाएगा। इसके बाद हम लोग यहाँ पर कर रहे हैं एक, इसके बाद हम लोग यहाँ पर एक वन सेकेंड का डिले दे रहे हैं। उसके बाद आपके आई की वैल्यू प्लस प्लस होगी, ठीक है। तो अब आई की वैल्यू कितनी हो चुकी होगी, वन हो चुकी होगी। अब फिर से यहाँ पर एक कंडीशन टेस्टिंग होगी, वन जो है वो लेस देन टेन है, तो अगेन आपका यहाँ पर कंडीशन सही है, तो फिर से आपका यहाँ पर ये चीज़ चलेगी। अब इसमें डिजिट आई जो है, अब आई की वैल्यू वन हो चुकी है, तो डिजिट वन जो है वो यहाँ पर आपका ट्रांसफर होगा पोर्ट डी के अंदर। तो आप कह सकते हैं आपका पोर्ट डी में या फिर सेवन सेगमेंट में वन प्रिंट होगा। फिर अगेन आपके यहाँ पर वन सेकेंड का डिले आएगा, फिर अगेन आपका आई प्लस प्लस होगा, ठीक है। तो अब आई की वैल्यू टू हो चुकी होगी। अब फिर से कंडीशन चेकिंग होगी, ये सही है। उसके बाद आपका यहाँ पर जो है डिजिट या फिर आपका जो एरे है उसमें से जो सेकंड एलिमेंट है, या फिर आप कह सकते हैं टू का जो पैटर्न है वो आपका ट्रांसफर होगा सेवन सेगमेंट में। फिर अगेन आपका आई प्लस प्लस होगा। ये चीज़ आपकी जब तक आई की वैल्यू नाइन नहीं हो जाती तब तक चलती रहेगी, ठीक है। जैसे इसके बाद आपकी वैल्यू टेन हो जाएगी तो फिर से आपका क्या हो जाएगा, आई की वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो यहाँ पर बार बार आपका जीरो से वन टू थ्री नाइन तक जाएगा और उसके बाद नाइन होने के बाद अगेन जीरो से वो प्रिंट करवाता रहेगा, ठीक है। तो ये हम लोगों का फॉर लूप के थ्रू बेसिकली हम लोगों ने किया। तो आप देख सकते हैं ऊपर जो हम लोगों का प्रोग्राम था इसमें कितनी ज़्यादा लाइन ऑफ कोड्स हमको लिखने पड़ रहे थे, लगभग ट्वेंटी आप यहाँ पर लाइंस लिख रहे थे उस पर्टिकुलर टास्क को करने के लिए। बट यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोगों का सिर्फ एक लूप के थ्रू ही ये काम हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं आपकी फ्लेक्सिबिलिटी जो है प्रोग्राम की वो बढ़ जाती है, ठीक है। तो अब इस चीज़ को भी आप यहाँ से बिल्ड करके देख सकते हैं। सो बिल्ड हो चुका है, इसके बाद हम इसको सिमुलेट करके देख लेंगे। सो नेक्स्ट इसके बाद हम इसको यहाँ से प्ले कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए इनिशियली यहाँ पर आपको जीरो डिस्प्ले होगा, फिर हर एक सेकंड के बाद ये वैल्यू आपकी बढ़ती रहेगी, फिर नाइन होने के बाद अगेन ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो आउटपुट हम लोगों का यहाँ पर वही मिल रहा है, बट प्रोग्रामिंग में हम लोगों ने थोड़ा सा यहाँ पर चेंजेस किए हैं। हम लोग बेसिकली यहाँ पर जो कॉमन कैथोड के लिए सेवन सेगमेंट के पैटर्न्स बनते थे उनको एक एरे के अंदर स्टोर कर लिया, और हम लोग यहाँ पर एक लूपिंग के थ्रू अपने जो वैल्यूज हैं इनको एक्सेस करवा रहे हैं और सेवन सेगमेंट में भेज रहे हैं, ठीक है।
तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं हम लोगों का, इससे जो प्रोग्राम है वो काफ़ी एफिशिएंट बन जाता है और इसकी फ्लेक्सिबिलिटी भी बढ़ जाती है, ठीक है। इसको समझने के लिए एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज हम लोगों को टास्क जो है इसको उल्टा करना है, मतलब कि आप क्या करना चाहते हैं कि 9 से ये डिक्रीमेंट करवाना चाहते हैं। तो देखिए अगर हम लोगों ने पुराने अप्रोच से काम किया होता तो आपको क्या है, ये जो प्रोग्राम है ना इसको पूरा हटाना पड़ता, फिर वन बाय वन आपको यहाँ पर सारी चीज़ों को चेंज करना पड़ता। बट यहाँ पर हम लोगों ने जब लूप लगाया और एरे के थ्रू ये काम किया तो ये चीज़ आपकी बहुत आसान हो जाएगी। अब आसान कैसे हो जाएगी देखिए, हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले आप इसको यहाँ से नॉर्मल इंट बना देंगे और इसके बाद इनिशियली यहाँ पर जो वैल्यू है वो इसको आप नाइन दे दीजिए, ठीक है। और इसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए for I is equal to nine और I greater than equal to zero और इसको आई माइनस माइनस आप कर देंगे, ठीक है। तो इतना करने के बाद देखिए अगर हम इसको यहाँ से बिल्ड करते हैं और इसके बाद अगर आप इसको यहाँ से इम्प्लीमेंट करते हैं तो देखिए अब हम लोगों का यहाँ से नाइन एट सेवन और ये डिसेंडिंग ऑर्डर में बेसिकली आपका यहाँ पर हो जाएगा। फिर ये ज़ीरो होगा, देन अगेन नाइन से आपका स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। सो, इस तरीके से एरेज में अपने पैटर्न्स को होल्ड करके हम लोग अपना जो प्रोग्राम है उसको काफ़ी फ्लेक्सिबल बना सकते हैं। सो, आगे आने वाली वीडियोस में भी हम लोग यही कंसेप्ट को यूज़ करेंगे। सो, आज के लिए इतना ही। आई होप आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो, बने रहिएगा मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए। अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर से इसको शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।